अगली ख़र कनोज से आ रही है जहां ग्राम्ज सवलपूर के सुरेंदर चंद के उनके ही पडोसी पूसे से पुराना विवाद चल रहा था जिसके कारण सुभा लगबग साड़े पांच बजे दबंगो साजिस के तहट घर के लोगों पर हमला बोल दिया अचानक हुए हमले से परिवार के लोग अश्चर चकित हो गए और उन्हें संभालने का मौका ही नहीं मिला इससे पूर की परिवार कुछ समझ पाता दबंगो ने बैरमी से लाठी टंडो की बोचार कर दी अचानक साजिसन हुए इस हमले से जहां चार लोग गंभी रूप से घायल हो गए है जिनमें एक महिला सामिल है तो वहीं एक अधेर सुरेस चंदर की मृत्ती हो गई वहीं इलाज के दौरा सुरेस के पुत्र कमलेस की भी मृत्ती हो गई थी महीं पुलिस ने मौके पर पहुचकर आरोपियों के तलास में अभियान चलाया जिसमें तीन महिलाओ को गिरफतार किया जा चुका था पुलिस ने फरार चल रहे घटना के 25-25 हजार के इनामी अरोपी मुकेस वा महंदर को पुलिस ने भानुलपूर से तिराहे के पास से मुखवीर खास की सूचना पर धर दबोचा अच्छा फिर तुमने क्या किया है तो तुम दोनों पर आरोप भी तो है न डबल मटर केस का जी नहीं बता सकते हो जब जगड़ा हुआ उस वक्त तुम कहा थे सुबह के वक्त वक्त बतातो रहें ज़र हमने बड़ाई बाठी आठी उनकी सही नहीं और जब ड़ाई होने लगी अन्य माने तो लोग चले आएं वारा नाम क्या है मुकेस कहां के रहने वाले हो क्या आरोप है और तुम पर आरोप यह लगाया कि हम वार रिस्तेजारी में देते ते कहां सब्सक्राइब हो अन्य में अन्य मुष्ण कर लिया था हूं उन्हें ने उस बीवाड में तुम नहीं ते नहीं तो महां तो महां पर जगड़ा हूं तो उस समय तुम कहा थे सुभए साड़े पाँच वजे का असपास जगड़ा हुआ था तब आप वही थे थे वही थे तो उस समय तो महा थे जब बिबाद हुआ थे तब तुम ने क्या किया था तुम जगड़े में सामिल नहीं थे अभी किस बात पर तुम पकड़ के आओ यहां पर उसी भी बात में पकड़ के आओ ना तुम्हारे उपर इनाम भी तो है 25,000 का ये बात तुम्हें पता है